दोस्तों, आज क्रिप्टो वर्ल्ड में एंटर करने से पहले हम लोग एक स्टोरी को समझ लेते हैं, एक नरेटिव को समझ लेते हैं कि आज हम लोग बात क्या करने वाले हैं। थोड़ी सी बात आज डिफरेंट एंगल से होगी ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में एक्चुअल में मैं कहने क्या वाला हूँ। दरअसल आज से कुछ समय पहले, यानी अगर हम पीछे अपने हिस्ट्री में जाएं तो हम लोग जिस तरह आज के समय में एआई, एनिमेशन, कार्टून को देखते हैं और कोई भी चीज़ को ईज़िली समझ सकते हैं, एंजॉय करते हैं, फ्री टाइम में उससे अपने आप को एंटरटेन करते हैं। लेकिन अगर हम बात करें 10-20 साल, 15 साल, 25 साल पुरानी बात, तो उस समय इतने ज़्यादा जो गैजेट आसपास हमारे हैं, लैपटॉप स्क्रीन, टीवी स्क्रीन और मोबाइल स्क्रीन, ये सारे नहीं हुआ करते थे। उस समय हाथ में होती थी हम लोग के कॉमिक्स, और कॉमिक्स भी मतलब इतनी ईजिली अवेलेबल नहीं होती थी। कभी-कभी हम लोग रेंट पर लेते थे, बड़ी मुश्किल से कभी किसी न्यूज़पेपर के अंदर थोड़ी बहुत मिल जाती थी। और उसमें हम लोग जो एंटरटेनमेंट का जो रास्ता ढूंढते थे वो ढूंढते थे जो चाचा चौधरी, साबू, नागराज, इस तरीके के हम लोग यहाँ पर कॉमिक्स को पढ़कर अपना एंटरटेनमेंट करते थे। ये बात काफ़ी पुरानी है, शायद ही बहुत सारे लोग इसमें रिलेट कर पा रहे हो। आई थिंक अगर कुछ जो हमारा जो ऑडियंस है उसमें जो 45 के आसपास या 35 के आसपास के लोग हैं, शायद उनसे ये चीज़ रिलेट कर रही हो, क्योंकि जो नई जनरेशन है वो ये नहीं समझ पाएगी, अभी वो पकड़ नहीं पाएगी कि मैं किस टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पर जहाँ पर हम लोग ये चाचा चौधरी, साबू वगैरह को पढ़ते थे, ठीक उसी समय अपने यूएस में कुछ कॉमिक्स चलती थी जिनका नाम था द बॉयज़ क्लब या कुछ और कॉमिक्स चलती थी। उन्हीं द बॉयज़ क्लब्स के अगर हम कैरेक्टर देखे जाएं तो जिसमें PePe है, Brett है, कैंडी है, Landwolf है, तो ये जो चार पॉपुलर कैरेक्टर, इसमें PePe सबसे ज़्यादा पॉपुलर था। आपने देखा होगा पिछले कुछ समय पहले हम लोगों ने PePe को यहाँ पर अपने मीम की कैटेगरी में एंटर होते देखा। उसके बाद अभी रिसेंटली बेस की ब्लॉकचेन पर Brett को भी लॉन्च होते देखा। आपको पता है दो और जो कैरेक्टर हैं इसके, Landwolf और ANDY, ये भी मार्केट में आ चुके हैं और अभी जस्ट इनिशियल शुरुआत, इनिशियल स्टेज पर है। तो क्योंकि हम लोग इसके बारे में स्टडी करते रहते हैं कि एक्चुअल में नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है, नेक्स्ट मार्केट किस तरफ बढ़ सकता है, तो उसका एनालिसिस करते करते ये सारी चीज़ें सामने आई। अब ये एनालिसिस मुझे आपको बताना है ताकि ये ट्रेंड आने से पहले, मतलब जब चीज़ें वायरल होती है ना, उस समय उसका प्राइस इतना ज़्यादा हाई होता है कि हम लोग अगर ख़रीद भी लेते हैं तो हम लोग सिर्फ एग्जिट लिक्विडिटी के रूप में काम आते हैं। तो मेरे ख्याल से अभी जो ये समय है जब ये प्रोजेक्ट अपनी बेस तैयार कर रहा है, अपने टॉप हंड्रेड वैलेट तैयार कर रहा है, उस समय अगर हम भी ये छोटी मोटी स्पेस अगर ग्रैब कर लेते हैं तो शायद हम लोग जब सेलिंग का समय आए तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट लेके निकले। तो दोस्तों आज का जो कॉन्टेक्स्ट है वो आई थिंक सेट हो गया होगा, क्योंकि आज हम लोग बात करने वाले हैं मीम कॉइन की, और ये जितने भी प्रोजेक्ट हैं ये कहीं से स्पॉन्सर नहीं हैं। और दूसरा, क्योंकि मीम कॉइन के बारे में बात करने वाले हैं तो जो डिस्क्लेमर है उसको एक्चुअल में आप समझिएगा। डिस्क्लेमर का मतलब यही कि कोई भी पैसा लगाने से पहले आप चार बार सोचें कि हाँ हमको लगाना है कि नहीं।
एनालिसिस भी करें, बिल्कुल सारी डिटेल हम आपको समझाते जाएंगे कि करके क्या क्या चीज़ें हैं एक्चुअल में, उसको आप समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर द बॉयज़ बॉयज़ क्लब्स नाम से जो मैगज़ीन आपको दिख रही है, ये ये मतलब कॉमिक्स कॉमिक्स जो दिख रही है ये यूएस की कॉमिक्स है और इसके जो राइटर हैं वो मैट फ्यूरी हैं और इन्होंने जो PePe जो इनका जो कैरेक्टर है उसको काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया और उसके जो फ्रेंड हैं दो, Brett और Landwolf और ANDY, ये चारों मिलकर कॉमेडी करते थे, मतलब कॉमिक्स के थ्रू कॉमेडी करते हैं। तो उसमें क्या हुआ, क्योंकि यहाँ पर मीम कल्चर चलता है और जब PePe नाम का टोकन आया तो बहुत तेज़ी से वायरल हुआ। PePe से पहले जितने भी मीम टोकन थे उन सब की भी ग्रोथ हुई थी, लेकिन उतनी स्पीड से उतनी तेज़ी से उनका मार्केट वैल्यू नहीं बढ़ा जितना PePe का बढ़ा। अब PePe के बाद जैसे ही Brett आया और Brett Brett जो है वो बेस की ब्लॉकचेन पर आया और बेस की ब्लॉकचेन का अब तक का सबसे ज़्यादा बड़ी वॉल्यूम वाला मीम कॉइन आज की तारीख में है। और अब पीछे से दो इन्हीं के कैरेक्टर जो ANDY है और Landwolf है वो भी मार्केट में आ रहे हैं और वो भी ब्लॉक बेस की ब्लॉकचेन पर है। तो इस तरीके से पूरा एक सिस्टम बना दिया गया है जिसमें अब लाइन से सारे टोकन आ रहे हैं, लाइन से पंप होंगे और हमको क्या करना है, हमको मौके पर जाके उनको ख़रीदना है और उसका जब बढ़ जाएगा two X, three X, four X, ten X enjoy लेना है। इतनी सिंपल स्टोरी नहीं है इसमें, यहाँ पर पूरा एक जाल भी बुन दिया गया है। तो जो भी लोग नए लोग इसमें फंसना चाहते हैं, मैं ये चाहूँगा कि ये वीडियो उनके लिए भी हो सकती है। थोड़ा सा आप वीडियो को और अच्छे से गौर से देखिए, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट मिलेगा बट सेफ्टी के साथ एक तरीके से। तो यहाँ पर अगर हम Landwolf जो मैं टोकन बता रहा था, कैरेक्टर बता रहा था, Landwolf उसमें से एक कैरेक्टर है, दूसरा जो कैरेक्टर है वो है ANDY और दो और कैरेक्टर Brett और PePe जो कि ऑलरेडी लॉन्च है और ऑलरेडी सक्सेसफुल है। बहुत सारे लोग इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट कमा के एग्जिट हो चुके हैं। तो अभी यहाँ पर ANDY और ये जो Landwolf है इसकी सिचुएशन क्या है पहले इसको देखते हैं। तो यहाँ पर मार्केट कैप देखा जाए थ्री मिलियन है, जो कि एक बहुत इनिशियल लेवल की मार्केट कैप है। यहाँ पर सप्लाई देखा जाए तो मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन, 420 ट्रिलियन, 420 नाम यहाँ पर अच्छा रखते हैं। बेस की ब्लॉकचेन है, वेबसाइट यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। एक्सचेंज अभी कोई नहीं है यहाँ पर, सारे डेक्सेस हैं, तो मतलब वही लोग इसको ख़रीद सकते हैं जो डेक्सेस को यूज़ करना जानते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर ANDY की, तो ANDY का सिचुएशन में मार्केट कैप अभी विजिबल नहीं है। फुली डाइल्यूटेड वॉल्यूम यहाँ पर जो दिख रहा है वो दिख रहा है 16 मिलियन का, और टोटल जो सप्लाई है वो वन बिलियन है, वन बिलियन। बेस की ब्लॉकचेन है और ये इसकी वेबसाइट है। और एक्सचेंज देखें तो यहाँ पर कोई भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज नहीं है, सारे डेक्सेस हैं। तो डेक्सेस के थ्रू भी आराम से स्वैप हो सकता है, कोई बहुत बड़ा नहीं है, आ, आराम से आप टास्क कर सकते हैं अगर आप कर लेते हैं तो। क्योंकि अगर आप नहीं कर सकते तो मैं ये समझता हूँ बिल्कुल बिगिनर, और बिगिनर है तो इन सब टोकन से आपको दूर रहना। सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज़ से ये वीडियो लेनी है, कोई भी एक्शन नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पर Meme कॉइन की बात हो रही है और वो भी वो Meme कॉइन जो इनिशियल स्टेज में है, क्योंकि यहाँ पर गारंटी नहीं होती है कि जो हम स्टोरी बता रहे हैं वो एक्चुअल में परफॉर्म भी हो।
अगर हम यहाँ पर ये जो Landwolf है इसकी अगर होल्डर में जाए तो मैं ये देख रहा हूँ टॉप हंड्रेड जो होल्डर है उन्होंने पूरे टोकन का जो ऑलमोस्ट सप्लाई है उसको एक तरीके से होल्ड करके रखा है। टॉप हंड्रेड में मैं देखूँ तो ये जो दिख रहा है एक स्पेसिफिक मीम कॉइन की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो ऑलरेडी सारा जाल बिछा के रख दिया गया है। होल्डर हमने इसके चेक कर लिए, सेम यही होल्डर यहाँ पर भी मुझे दिख रहे हैं, सेवेंटी फोर थाउजेंड होल्डर हैं यहाँ पर। और इसमें अगर हम टॉप के हंड्रेड होल्डर देखें तो वो वही हैं जो एक स्पेसिफिक फिक्स सप्लाई को लेकर चले हुए हैं। तो ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं, क्योंकि यहाँ पर जब इन टोकन में पंप आता है तो काफ़ी अच्छा होता है। तो अब हमको इसके साथ ट्रीट कैसे करना चाहिए, क्या हमको अपना कुछ ज़्यादा पैसा लगाना चाहिए? बिल्कुल नहीं, बहुत थोड़ा सा, शायद अगर आप चाहें तो दस डॉलर अगर हम Landwolf का देखें, अगर इसमें दस डॉलर लगा दें तो सिक्स हंड्रेड मिल जाएगा क्वांटिटी। और अगर हम यहाँ पर देखें, एक सेकेंड, ये Landwolf, हाँ Landwolf में देखें तो यहाँ पर अगर हम दस डॉलर लगाते हैं तो, तो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी मिल जाएगी। मतलब एक सेकेंड, 1.3 बिलियन मिल जाएगी। तो 1.3 बिलियन बहुत बड़ी क्वांटिटी होती है और अगर इसमें से कुछ भी ज़ीरो किल होते हैं तो आपका आराम से अच्छा खासा एक्स हो सकता है। तो ये स्ट्रेटजी इसमें किसी के लिए, किसी प्रोजेक्ट के लिए एग्जिट लिक्विड एग्जिट लिक्विडिटी नहीं बनना है और एक्चुअल में उससे रिटर्न भी निकालना है। तो अभी इनिशियल स्टेज है और अगर जो भी लोग डेक्सेस यूज़ करना चाहते हैं वो बहुत थोड़ा सा अमाउंट लगाएं और लगाकर भूल जाएं ये सोच कर कि अजय ने बताया था, बिल्कुल नहीं, कोई गारंटी नहीं है, मतलब पूरे पूरे पैसा जाने की गारंटी हो सकती है, क्योंकि इस जैसे प्रोजेक्ट में हज़ार में से शायद दस पाँच ही चल पाते हैं, बाकी सारे नहीं चलते। ये सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज़ से मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आप समझे एक्चुअल में क्या सीन होता है, किस तरीके से एक टोकन आते हैं लाइन से, उसके बाद में कैरेक्टर आते हैं और बहुत सारी और भी चीज़ें बैकएंड में चल रही हैं। वो सब इसलिए भी नहीं शेयर कर पाते क्योंकि बहुत इनिशियल स्टेज में है और यूट्यूब की ऑडियंस बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं होती है, बहुत इनोसेंट होती है और आराम से जाके किसी भी ट्रैप में फंस सकती है। तो इसलिए हम लोग उसी चीज़ को आपके सामने रखते हैं जो एक हद तक का मैच्योर होती है, जिसमें लोग थोड़ा बहुत इंटरेक्शन आराम से कर सकें। तो आई थिंक इसमें भी आपको कोई भी ऐसा जल्दीबाजी नहीं करनी है, थोड़ा सा अपना भी एनालिसिस करना है, जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ कि एक्चुअल में वो हैं। दूसरा जो ये जो नाम है, इन जब नामों से आप सर्च करें तो कई सारे नाम आएंगे, तो यहाँ पर ये नाम मिला लें। दूसरा ब्लॉकचेन भी मिला लें एक बार, बेस की ब्लॉकचेन है। और ये ANDY की देखा जाए तो ANDY जब सर्च करें कई सारे ANDY आएंगे, तो उन सबको थोड़ा सा ये टैली कर लें, जो ये जो ग्राफिक मैं दिखा रहा हूँ इससे आप टैली कर लें तो समझ जाएंगे एक्चुअल में कौन सा है। दोनों बेस की ब्लॉकचेन पर हैं, तो बहुत सावधानी से अपना अगर ट्रांजेक्शन करना चाहे तो एग्जीक्यूट कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ पेपर ट्रेडिंग कीजिए, देखिए एक्चुअल में क्या ये परफॉर्म करते हैं कि नहीं। क्योंकि अब तक जब से हम वीडियोस बनाना शुरू किए हैं उसमें से मैं ये देखता हूँ कि जो हमारा एक्सपीरियंस है, अगर हम टेन टोकन्स के बारे में डिस्कशन करते हैं तो उसमें से सात छः अच्छा परफॉर्म करते हैं और चार पाँच ऐसे भी होते हैं जो नहीं करते हैं। मतलब पिछले जो एक्सपीरियंस हमारा है तो वो ये है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट रेशियो ऐसा है जिसमें काम करते हैं, थर्टी फोर्टी परसेंट ऐसा है जो प्रोजेक्ट काम नहीं करते। तो ये सारी चीज़ें दिमाग में लेकर ही आपको आगे बढ़ना है। और आई होप दोस्तों आपको वीडियो ये पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपका क्या एक्सपीरियंस है ये सारी वीडियो देखकर कमेंट में नीचे बताइए, ताकि हम लोग नेक्स्ट वीडियो को उसी हिसाब से अपना आपको प्रेजेंट कर सकें। तो thank you so much video देखने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much video देखने के लिए।